कहा जाता है कि हमारी जिन्दगी में जब भी अच्छा या बुरा समय आने वाला होता है तो प्रकृती हमें संकेत जरूर देती है लेकिन कभी-कभी इन संकेतों को हम समझ नहीं पाते क्योंकि उन चीजों के बारे में हमें ज्यादा जानकारी नहीं होती है आईए जानते हैं क्या है वो संकेत पहला अगर आप किसी जरूरी काम के लिए घर से निकल रहे हो और किसी व्यक्ति के हाथ में जल से भरा हुआ पात्र आपको दिख जाए तो ये संपन्नता का संकेत होता है अगर आप किसी जरूरी यात्रा पर जाने वाले हैं और घर से निकलते ही आपको याद आए कि आप कुछ सामान भूल रहे हैं तो यह बुरा समय तलने का संकेत माना जाता है अगर आपके घर के द्वार पर गाय आकर रंभाए तो ये घर में सुक सम्रद्धी आने का संकेत होता है एसे में गाय के घर आने पर उसे रोटी जरूर खिलाएं अगर रास्ते में कहीं जाते वक्त आपको अपनी दाई तरफ कोई बंदर, कुत्ता या साप दिखे तो यह संकेत है कि आपके पास धन आने वाला है किसी नोकरी के लिए इंटर्व्यू देने जाते समय अगर आपको कोई गाय या नारियल दिख जाए तो यह सुभ संकेत माना जाता है पूजा के दोरान यदि भगवान की प्रतिमा पर रखा फूल या पत्ता आपके सामने गिर जाए तो इसका मतलब होता है कि भगवान आपसे प्रसन नहें और जल्द ही आपकी मनो कामना पूरी होगी यदि आपको रास्ते पर चलते चलते कोई सिक्का पड़ा मिल जाए तो समझ लीजिए उधार दिया हुआ पैसा आपको जल्द वापस मिलने वाला है अलावा यह आर्थिक इस्थती मजबूत होने और धन लाब होने का भी संकेत होता है यदि सुबह उठते ही आपको पूजा के नारियल के दर्सन हो जाए तो इसका मतलब आप पर मा लक्षमी की क्रपा होने वाली है जब ही आपके घर के सामने आग का पोधा उगते हुए नजर आए तो समझ लीजिए आपका अच्छा समय आने वाला है यह संकेत काफी सुबह माना जाता है अगर आपको अपने आसपास रंग बिरंगी तितलियां दिखाई दे तो इसका मतलब आपके जिन्दगी में खुशियां आने वाली है